यूनान मिस्र रोमा सब मिट गए यहाँ से, कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी, सदियों रहा है दुश्मन दौरे जहाँ हमारा। इकबाल की पंक्तियाँ हैं और 1909 में उन्होंने बंगेदरा में क्वाइन किया था। ये न देश किसी के बाप का है और न ये वसुंधरा किसी भारत की मिट्टी किसी की के बाप की है, सभी की है। 142 करोड़ लोगों की समान रूप से है।
संगीता।
हाँ?
संगीता।
आप लोगों को भी घर खाली कर दिया गया।
सब तोड़ फाड़ दिए हैं, अब बताओ कहाँ जाएं?
हाँ, ये रोड वोड पे सब सामान रख दिया गया है।
सब रोड पे सामान है, सब बच्चे छोटे छोटे भूखे प्यासे कल से मर रहे हैं।
तो ये सरकार सर, ये तो अवैध कब्जा था, आप लोग अवैध, ये सरकारी जमीन है ऐसा माना जाए।
जब हम लोग का बचपना यहाँ गुजर गया तब सरकार कहाँ गई थी?
हाँ, तब दूसरी सरकार थी वो नहीं खाली करा पाई, अब सरकार आई है वो देख रही है कहाँ कहाँ जमीन पर अवैध कब्जा है।
तो कहाँ कहाँ है ये देख रही सरकार, फिर भी गरीबी हटा रहे हैं क्या गरीबों को हटा रहे हैं?
हाँ, क्या कर रहे हैं?
टहलते टहलते जाएंगे, यहाँ सीवर लाइन बनेगी ना, वो टहलते टहलते जाएंगे इसके अंदर से।
हाँ,
हाँ, इसीलिए यहाँ की पब्लिक खाली कर रही है और खाली करवा रहे हैं।
हाँ,
रहने के लिए कहीं जगह नहीं मिली, बस खाली, बस खाली कर दो, कहाँ जाएगा।
नमस्कार करेंगे उनका हम लोग।
हाँ, योगी बाबा का।
हाँ, ऐसा बहुत अच्छा काम कर रहे हैं योगी बाबा और मोदी दादा बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
हाँ,
ऐसा ऐसा काम किसी ने किया नहीं, इतनी पार्टी आई सत्तर साल से किसी ने नहीं किया जैसा काम आज हो रहा।
अच्छा काम कर रहे हैं। हाँ, हाँ।
वामपंथियों को बराबर ये बताना चाहिए कि हमारे साथ अन्याय हो रहा है। जब मुलायम की और उनकी सरकार लालू की आएगी तो ये घरों से बाहर निकल आते हैं। और आज ये क्यों बेईमान अंदर घरों में घुसे हैं? क्यों नहीं मुख्यमंत्री के यहाँ पहुँचते हैं कि हमारे साथ जुर्म न किया जाए? सभी, सभी जो है हम, हमको जो है इनको पहुँचना चाहिए, उनको पहुँचना चाहिए, अपनी बात करना चाहिए। मुझे तो नहीं लगता कि ये पहुँच के अपनी बात करेंगे तो वो नहीं करेंगे, नहीं वो पीछे हटेंगे। मुझे नहीं लगता कि इस तरीके का बात इन लोगों को जाना चाहिए, करना चाहिए कि हम
lucknow, lucknow akbarnagar में, न, अकबरनगर में बाबा का बुलडोजर चल रहा है, बहुत सारे घरों को वहां पर गिराया जा रहा है और हम लोग जाकर दस बजे रात में वो खबर चलाए।
जी। जी। जी।
जो बच्चे हैं वो बेचारे रोड पर हैं और अगर हम बात करें तो ऐसे ज़मीन पर लेटे हुए हैं, सो रहे हैं।
जी। जी। जी।
लड़कियां हैं जो हाई स्कूल इंटर का एग्जाम दे रही हैं, रो रो कर बयान दे रहे हैं।
जी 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 जी।
क्या कहेंगे गुरुदेव जी?
क्या कहूँ मैं, मैं यही, मैं तो बेबस हूँ। जोगी जी से यही कर रहा हूँ कि आप जोगी हैं और ये अधर्म का काम मत करिए। आप अधर्म की पराकाष्ठा की ओर भाग रहे हैं। आप सब बहुत सारे अच्छे काम किए, लेकिन ये, ये आपका इतना बड़ा अधर्म है। चालीस साल, पचास साल, सौ सौ साल पहले से जो माइग्रेटेड लोग उस, उन नदी, उन नालों के गंदे जगहों पर जाकर झोपड़ी में, बरसाती में और मड़ैया में रह रहे थे और वो, वो किसी तरह जीवन गुजार रहे थे। आज आपको वहाँ जो है रिवर बैरेज बनाना है, पुल बनाना है, एक्सप्रेसवे बनाना, ये क्या कर रहे हैं भाई? और मनुष्यता को ज़मीन में गाड़ कर विकास करिएगा। आपकी चौड़ी और बेहतरीन गाड़ियाँ चमकती सड़कों पर चलेंगी और उसका जीवन जो है ज़मीन में चला जाएगा। उसके अबोध बच्चे दो साल, एक साल, छः साल, पाँच साल, वो प्रज्ञा मिश्रा का एक इंटरव्यू आ रहा था, वो सूद रो रही थी, बच्ची रो रही थी। ये बेईमानों को समझ में नहीं आता क्या? ये विकास किसने कहा है कि विकास दीजिए?
कुछ लोग ये कमेंट में सवाल करें,
नहीं नहीं, ये विकास किसने किया? ये इस विकास की मांग किसने की है? ये क्यों भी आप जिस तरीके से कर रहे हैं, ये फिर मैं चलूँ उसी अकबर नगर में, अब तो सारा गिरा दिए लगभग। हमको तो आज किसी ने बताया कि आप लोग बताए कि वहाँ फिर चलने लगा, अब तो गिरा दिया है उन लोगों ने, अब क्या होगा? लेकिन क्या मैं यही चल के यही चल के अकबर नगर में बैठूं क्या कि ये क्या कर रहे हैं? इनका बुलडोजर मनुष्यता का पतन करेगा क्या? कितने दिन पर मनुष्यता का पतन करेंगे?
वो अवैध कब्जा बता रहे हैं कि वो अवैध सरकारी सरकारी जमीन
किसका अवैध कब्जा? मैं ये कहूँ कि सारी जमीनें जितनी सरकारी जमीनें हैं, जिसमें जिसमें मैं ये कहूँ कि ये विधानसभा का जो भवन है यूपी का, मैं ये कहूँ कि जितने मिनिस्टर्स का और और दारुल सफा सहित जितनी जमीनें हैं, वह वह किसकी ज़मीनें हैं? आप जरा बताइए, सरकार की ज़मीन किसकी ज़मीन है? कोई एक व्यक्ति बताए, इस आप जितने मीडिया आप नहीं बता पाएंगे। सरकार की ज़मीन का मतलब होता है पब्लिक की ज़मीन। सरकार किसकी है? पब्लिक की है, लोगों की सरकार है, ये डेमोक्रेसी है। यदि आप कहते हैं कि सरकार की ज़मीन में बचा है तो आप बुलडोजर चला देंगे उसके घर पर। सरकार आपके बाप की है क्या कि बुलडोजर चला देंगे? सरकार आपके बाप की है?
नहीं,
किसके बाप की सरकार है? लोगों के बाप की सरकार है, पब्लिक के बाप की सरकार है।
पब्लिक की, पब्लिक की बात।
इसलिए काम तो तानाशाह कोई कोई नहीं कुछ कर सकता। जो बोलेगा उसके घर पर आप भिजवा दीजिए, उसका तहस नहस कराइए। क्यों ये कराते हैं भाई? किसने मांगा कि आप जो है उन नाले के किनारे गरीब बस्तियों पर जाके वहां आपकी दृष्टि कहाँ पहुंच गई, वहीं विकास करेंगे आप?
वो कह रहे हैं कि सरकारी आवास बनवा के हम दे रहे हैं, पाँच पाँच लाख रुपये लग रहा है, वीआईपी सरकारी आवास मिल रहा है, दो तीन हजार लोगों का नाम चला गया है कि बहुत सारे लोग पाँच पाँच हजार रुपया नहीं जमा कर पा रहे हैं, पाँच हजार रुपये जमा करेंगे आपको सरकारी आवास मिल जाएगा,
मैं देखिए, मैं कह नहीं, वो एक रुपए नहीं जमा कर पाएंगे। और एक दो प्रश्न है इसमें, यदि वो माइग्रेट करके दे रहे हैं, आवास बना के दे रहे हैं, तो ये तो बहुत अच्छी बात है। कोई तो दे रहे हैं तो फिर सवाल ये क्यों खड़ा कर रहे हैं?
बना के दे रहे हैं।
हमको तो नहीं बताता कि वो बना के दे रहे हैं। और पाँच हज़ार का वेरिएशन क्यों लगा रहे? पाँच हज़ार का जो है वो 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 जो है वो कौन अनिवार्यता क्यों लगा रहे हैं कि पाँच हज़ार वो देगा तो हम देंगे? एक एक रुपया गरीब के पास नहीं है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये, ये सरकार कहती है।
कह रहे हैं वो लोग झुग्गी झोपड़ी में रहकर दस दस बच्चे पैदा करते हैं, जनसंख्या बढ़ा रहे हैं तेजी से, जनसंख्या विस्फोट कर रहे हैं। कह रहे हैं हिंदू जो हैं वो दो बच्चे तीन बच्चे पैदा करके उनको पढ़ा नहीं लिखा सकते, ये लोग पढ़ाते लिखाते नहीं हैं बल्कि और बारह बारह बच्चे पैदा कर देते हैं।
जो एक बात इस तरीके का करता है वो अपने बाबा के समय का देखिए कि सात बच्चे, पाँच बच्चे, छः बच्चे, पाँच बच्चे, छः बच्चे, ये जो सदनों में बैठे लोग हैं, जिसमें से पचास परसेंट से अधिक क्रिमिनल हैं, अपराधी हैं और और जो है लुटेरे हैं, लुटेरे। और ये अपने बाबा का इतिहास देखें, पाँच बच्चे, छः बच्चे, सात बच्चे, और अपना देखें, अपने एक एक नेताओं के नौ नौ भाई बहन हैं।
अभी के समाज में कह रहा हूँ, अभी के जो सदनों में बैठ रहे हैं, इस तरह का फालतू किस्म का बेहुदा सवाल करके और बरगलाना और ये इस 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 आधार पर ये, ये कितनी नीची किस्म की बात है, वो अच्छी बात है कि इतना आप जो है वो नौ बच्चे नहीं, वो, वो जो भी पैदा करे उसका घर गिरा दीजिएगा आप। ये कहाँ लिखा है? ये कॉन्स्टिट्यूशन की संहिता में लिखा है क्या? इस संहिता में लिखा है क्या कि नौ बच्चे वाले का घर गिरा देंगे आप? कहाँ लिखा है इसमें? क्यों ये काम करते हैं आप? आप इस तरह का तर्क और इस तरह के तर्क पर सरकार नहीं चलती है, किताब पर नहीं चलेगी, बाहर भले चले, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि इस तरह के बुलडोजर को फौरन रोका जाए, मनुष्यता के रास्ते पर आया जाए। कल को सरकार बदलेगी, ये ना समझें कि ये भारत है, डेमोक्रेसी है। जब कल को सरकार बदलेगी तो कितनी कितनी जुबान आप काटिएगा किसी का, फिर हम लोग उसमें उस दिन हम ही लोग मारे जाएंगे। हमेशा गांधी मारा जाएगा दोनों तरफ से, मैं आपको बता दे रहा हूँ। कल भी गांधी मारा गया था, आपको पता है, उन्यासी साल में कहा करते थे कि मेरे एक तरफ मुसलमान बसता है, एक तरफ दलित रहता है। ये गांधी का, उनको छोड़ नहीं सकते थे। और एक उन्मादी, एक उन्मादी गोडसे ने गांधी की को सुला दिया। आज तो गोडसे की संतानें बाहर भीतर सब जगह घुस रही हैं और मुझे गालियां बराबर दी जा रही हैं, खूब आज इतनी गालियां दी गई हैं आज के एक वीडियो पर, हाईवे रोक के, हाईवे रोक के, और जो है पंथांध और ये जो है ये लोग जो है पाखंडी हाईवे रोक के क्या कर रहे थे साइड में करके, और, और नेशनल हाईवे रोक के और सड़कों पर न जाने क्या कर रहे थे। मैंने उसको कहा कि ये ये, ये पाखंड, ये, ये क्यों, उसके बाद गालियों का तांता लग गया। ये अच्छा नहीं हो रहा इस मुल्क के साथ, बिल्कुल अच्छा नहीं हो रहा है, हाँ बिल्कुल अच्छा नहीं हो रहा है। और इस्लाम पंथियों को बराबर ये बताना चाहिए कि हमारे साथ अन्याय हो रहा है। जब मुलायम की और उनकी सरकार लालू की आएगी तो ये घरों से बाहर निकल आते हैं। और आज ये क्यों बेईमान अंदर घरों में घुसे हैं? क्यों नहीं मुख्यमंत्री के यहाँ पहुँचते हैं कि हमारे साथ जुर्म न किया जाए? सभी, सभी जो है हम, हमको जो है इनको पहुँचना चाहिए, उनको पहुँचना चाहिए, अपनी बात करना चाहिए। मुझे तो नहीं लगता कि ये पहुंच के अपनी बात करेंगे तो वो नहीं करेंगे, नहीं वो पीछे हटेंगे। मुझे नहीं लगता कि इस तरीके का बात इन लोगों को जाना चाहिए, करना चाहिए कि हम, हमारा यही जीवन है, हमारे घर पर बुलडोजर न चलाइए, हम लोग कहाँ जाएंगे। और यदि वो माइग्रेट कर रहे हैं और घर बना के दे रहे हैं, कह रहे हैं कि हम घर दे रहे हैं, तो पाँच हज़ार की बंदिश भी ना लगाएं। उनको गरीब हैं, उनके पास एक पैसे नहीं है, बिल्कुल फ्री में दे देना चाहिए भाई।
फ्री में घर दे।
क्या उसमें पा-, पाँच हज़ार के ढाई लाख रुपए का घर आप दे रहे हैं, पाँच लाख का, और पाँच हज़ार रुपये के बिना आप न दीजिए तो लॉजिक आपका समझ में नहीं आता मुझे। और मुझे नहीं लगता कि ये बात होगी। मुझे लगता है कि घर देना चाहिए। और सबसे बड़ी बात कि गवर्नमेंट को जीवन, मानवता और क्या करना चाहिए, संविधान की हिफाजत करनी चाहिए। ये अंतिम मेरी बात है। और सत्य के रास्ते पर चलना अकेला एक धर्म है। चारों तरफ, चारों तरफ यार हिंसा, भय, बुलडोजर ही क्या मतलब है जी? ये ये इस हिंदुस्तान है क्या? हिंदुस्तान बुलडोजर से आज़ाद हुआ है। भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, बिस्मिल, अशफाकुल्ला खां, रोशन सिंह, राजेंद्र लाहिड़ी, मदन लाल ढींगरा, चंद्रशेखर आज़ाद और जो है उधर उधम सिंह जैसे लोगों के फांसी पर लटकने, समझ गए ना, जेलों के काटने, गांधी, पटेल, नेहरू, ये सब के लड़ने से, मोर सुभाष चंद्र बोस मोर्चे पर लड़ने से, जीवन बलिदान देने से ये मुल्क आज़ाद हुआ है बुलडोजर से।
देश आजाद।
और, और ये गिरा देंगे, वो गिरा देंगे, ऐसे मुल्क चलेगा?
देश के बहुत तमाम युवा इस समय आपको देख रहे हैं, सारे युवाओं के लिए क्या कहेंगे? अंतिम और आखिरी सवाल।
मैं सरकार से कहूँगा, युवाओं से क्या करूँगा जिनको कॉलर पुलिस पकड़ रही है, दौड़ा रही है सड़कों पर अपना हक मांग, वो बेचारे क्या करेंगे? और जुआ के, जुआ के धैर्य की परीक्षा न लें। जब जुआ उखड़ जाएगा ना तो इनको सत्ता से नीचे पटक देगा उठा के, सही हो जाएंगे सभी लोग। मैं सरकार से ही निवेदन करता हूं कि युवाओं को, युवाओं को जो म्यूट किए हैं आप, सबको रोजगार दीजिए, गरीबी मिटे, महंगाई समाप्त करिए हिंदुस्तान से। और एकता पहली शर्त है। हिंदुस्तान की पहचान जानते हैं क्या है?
एकता।
एकता। आज से जान लीजिए, एकता और अखंडता, ये आज से नहीं, यूनान मिस्र रोमा सब मिट गए यहाँ से, कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी, सदियों रहा है दुश्मन दौरे जहाँ हमारा। इकबाल की पंक्तियाँ हैं और 1909 में उन्होंने बंगेदरा में क्वाइन किया था। ये न देश किसी के बाप का है और न ये वसुंधरा किसी भारत की मिट्टी किसी की के बाप की है, सभी की है। 142 करोड़ लोगों की समान रूप से है, सबके खून से मिली मिट्टी है। और मोहब्बत प्यार से रहना चाहिए, यही मेरा संदेश है।
तो आप ये देख सकते हैं इन तमाम मुद्दों पर जो देश में अगर हम बात करें, प्रदेश में जो बात करें कि पेपर लीक हो जाता है और युवाओं के साथ जो ये तमाम प्रकार की धांधली होती है, इन सारे मुद्दों पर हमारे साथ बातचीत कर रहे थे डॉक्टर संपूर्णानंद महाराज जी। बातचीत करके कैसा लगा कमेंट करके आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चलिए मित्रों, मिलते हैं फिर से एक नेक्स्ट वीडियो में और एक नई खबर के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।